बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं astro tak और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज हम आपको बताएंगे छोटी इलायची के जादुई प्रयोगों के बारे में और छोटी इलायची के जादुई प्रयोग से आपके जीवन की तमाम समस्याएं कैसे दूर होंगी, आज इस पर बात करेंगे। छोटी इलायची अमूमन हल्के हरे रंग की होती है और इसको पकवानों में इस्तेमाल करते हैं। घर के मसालों में भी खुशबू पैदा करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपकी कुंडली में बुध खराब है या बुध संबंधी कोई भी समस्या है तो छोटी इलायची को हरे कपड़े में लपेट करके अपने पास रखना चाहिए या छोटी 2-3 हरी इलायचियां लेके हरे कपड़े में ताबीज की तरह बना करके अपनी दाहिनी भुजा पर बुधवार को बांधना चाहिए। ऐसा करने से बुध की समस्याएं दूर होती हैं और इन छोटी इलायचियों को हर महीने पे बदल देना चाहिए। अगर आप धन के लिए परेशान हैं, धन नहीं आ पा रहा है, तमाम प्रयासों के बावजूद आप बहुत मेहनत कर रहे हैं लेकिन पैसे की इनकमिंग नहीं हो रही है, अर्निंग नहीं हो रही है, तो ऐसी दशा में हर बुधवार को मां लक्ष्मी को हरी इलायची अर्पित करें। 2 हरी इलायची हर शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी को अर्पित करें और उनसे धन पाने की प्रार्थना करें और इन दोनों ही हरी इलायची को स्वयं प्रसाद की तरह खा लेंगे या ग्रहण कर लेंगे। तीसरा उपाय, अगर आपका पैसा चोरी हो जाता है बार बार या कीमती सामान बार बार घर से गायब हो जाता है या आपको पैसे का लगातार नुकसान हो रहा है, तो ऐसी दशा में हरी इलायची ले लें रोज रात के समय और लक्ष्मी जी के सामने घी का दीपक जलाएं और उस जलते हुए दीपक के घी में वो हरी इलायची, एक हरी इलायची डाल दें। यानी लक्ष्मी जी के सामने आपको रोज रात में घी का एक दीपक जलाना है और उसके घी में एक हरी इलायची डाल देनी है। ऐसा करने से पैसे का होता हुआ नुकसान आपका रुक जाएगा, पैसा चोरी नहीं होगा, कीमती सामानों का नुकसान भी नहीं होगा। अगर आपको क्रोध बहुत आता है, गुस्सा बहुत आता है, तो दोनों समय भोजन करने के बाद एक एक हरी इलायची खाइए चबा चबा कर। ऐसा करने से जो क्रोध की स्थितियां हैं उसमें निश्चित रूप से सुधार होता है और व्यक्ति शांत होता है। और हरी इलायची का अंतिम उपाय तो बड़ा ही ताकतवर है। जिन बालिकाओं का विवाह नहीं हो पा रहा है, जिन बालिकाओं की शादी नहीं हो पा रही है, ऐसी महिलाओं को अपने सोने के जगह पर जहां पर वो सोती हैं, अपने सिरहाने एक हरे कपड़े में 8-10 हरी इलायचियां बांध के रखनी चाहिए 3 महीने के लिए। और जब हरी इलायची बांध रही हैं तब ये प्रार्थना करेंगी कि विवाह शीघ्र से शीघ्र हो जाए। 3 महीने में जैसे ही विवाह आपका फिक्स हो जाता है, फाइनल हो जाता है, इस हरे कपड़े में बंधी हुई हरी इलायची को बहते हुए जल में प्रवाहित कर देंगी। तो astro tak में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।